अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम maqsood और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल techie help tips. आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कुछ टिप्स एंड ट्रिक के बारे में windows 10 से रिलेटेड। बहुत सारे ऐसे ट्रिक्स हैं जिसके बारे में हम नहीं जानते हैं, तो आज इस वीडियो में मैं वही चीज़ें आपको बताने वाला हूं। तो अगर आपको इन ट्रिक्स में से कोई भी ऐसी ट्रिक है जो अभी तक नहीं पता थी तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें और अगर आप मेरे एक नए व्यूअर हैं, अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो पॉज करके सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें मेरे वीडियोज़ के लेटेस्ट नोटिफिकेशन अपडेट पाने के लिए।
Renderforest.com.
Windows 10, जैसा कि हम सब जानते हैं, विंडोज़ 7 ऑपरेटिंग सिस्टम जो है इस वक्त हो चुका है एक्सपायर, मतलब माइक्रोसॉफ्ट ने सर्विसेज देना बंद कर दिया है। अब हमें windows 10 ही इंस्टॉल करना पड़ता है, अगर हम चाहें भी तो विंडोज़ 7 इंस्टॉल नहीं कर सकते हैं। विंडोज़ 7 में कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स हैं जिसके बारे में हमें नहीं मालूम होता है। सबसे पहली है Dark Mode. हम जैसा कि जानते हैं, हमने देखा भी होगा कि मोबाइल फ़ोन में अब Dark Mode का फीचर अवेलेबल होता है। इसी तरीके से हम अगर चाहें तो windows 10 में Dark Mode इनेबल कर सकते हैं। आपको इसके लिए कुछ नहीं करना है, आपको सिंपल सिर्फ जाना है विंडोज़ की सेटिंग में, वहां पे आपको मिल जाता है बैकग्राउंड और कलर का ऑप्शन। क्लिक करना है आपको कलर पे, स्क्रॉल डाउन करना है, वहां पे आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे, लाइट और Dark Mode. तो आपको सिलेक्ट करना है Dark Mode पे। जैसे ही आप Dark Mode पे क्लिक करते हैं, आप देखते हैं कि आपका कंप्लीट ऑपरेटिंग सिस्टम, कंप्लीट चीज़ें आपकी Dark Mode पे हो जाती हैं। हाँ, लेकिन ये ज़रूर है कि बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशन हैं जो अभी तक Dark Mode सपोर्ट नहीं करते, जैसा कि आपका गूगल क्रोम ब्राउज़र, वहाँ पे आपको Dark Mode चेक करने के लिए सेटिंग में जाके चेंज करना पड़ता है। लेकिन हाँ, यह है सेटिंग, अगर Dark Mode आप करना चाहते हैं अपने ऑपरेटिंग सिस्टम को तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। दूसरा फीचर है, काफी इंटरेस्टिंग है, मिनिमाइज विंडोज विथ जेस्चर। कई बार आपने देखा होगा कि आपके पास आपके कंप्यूटर पे मल्टीपल विंडोज खुली होती है और जिस विंडो पे आप काम कर रहे होते हैं उसकी जो पीछे की विंडो होती है कहीं-कहीं कभी-कभी आपको डिस्टर्ब करती है और आप नहीं चाहते कि वो विंडो आपके सामने खुली रहे, तो करते क्या हैं, आप जाते हैं और उसकी मिनिमाइज बटन पे क्लिक करते हैं। जितने भी एप्लीकेशन आपके खुले होते हैं, जो भी आप के पीछे वाले एप्लीकेशन है उसको आप क्या करते हैं, वन बाय वन मिनिमाइज करते हैं। लेकिन मैं अगर आपसे कहूं कि सिर्फ एक जेस्चर से आपका ये काम हो जाएगा आसान, आपको करना कुछ नहीं है। जो एप्लीकेशन आपने खोल रखा है उस एप्लीकेशन पे क्या करना है, आपको लेफ्ट क्लिक ले जाके वहां पे प्रेस करनी है और आपको सिर्फ इस तरीके से जेस्चर करना है, मतलब हिलाना है। जैसे ही आप हिलाएंगे आप देखेंगे जो आपके बैकग्राउंड मतलब पीछे के सारे एप्लीकेशन वो सारे के सारे मिनिमाइज हो जाएंगे। लेकिन ये तो रहे मिनिमाइज होने का, लेकिन आपको कुछ टाइम बाद ये लगता है कि नहीं, मुझे सारे एप्लीकेशन को ओपन करना है जो पीछे चल रहे थे, ना कि एक एप्लीकेशन को। तो आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल फिर जाना है अपने मेन एप्लीकेशन पे जो आपके फ्रंट पे खुले हुए हैं उस पे जाना है और आपको फिर से सेम जेस्चर करना है, मतलब हिलाना है। उससे क्या होगा, जैसे ही आप मूव करेंगे आप देखेंगे कि आपके सारे बैकग्राउंड वाले एप्लीकेशन फिर से ओपन हो जाते हैं। कैसे लगी आपको ये ट्रिक जरूर बताएं। Night Mode, हम सब जानते हैं कि laptop में आईपीएस डिस्प्ले आता है। कंपनीज इस बात को बताती हैं कि आपकी आंखों में काफी कम इफेक्ट पड़ेगा, लेकिन आपको नहीं पसंद है आईपीएस डिस्प्ले के बाद भी आप चाहते हैं कि आपकी आंखों पे और कम इफेक्ट पड़े। रीड मोड फंक्शनैलिटी अवेलेबल होती है windows 10 के अंदर, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि और भी आपकी आंखों पे इफेक्ट कम पड़े, उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, विंडोज की सर्च पे जाना है, टाइप करना है Night Mode. जैसे ही आप यहाँ पे Night Mode टाइप करते हैं, आप देखते हैं आपके सामने एक विंडो आ जाती है जहां पे आप चाहें तो सेट कर सकते हैं कि कितना Night Mode आपको रखना है आपकी स्क्रीन का। वहां पे सेट कर सकते हैं आप स्क्रीन के Night Mode को, जहां पे आपको कम और ज्यादा करने पे आपकी आंखों पे जो चुभने वाला इफेक्ट है वो कम से कम लगेगा। तो ये है Night Mode का फीचर, अगर चाहें तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगली ट्रिक है विंडोज के मल्टीपल Desktop का ऑप्शन। सपोज एक आप यूट्यूबर हैं और आपके पास मल्टीपल स्क्रीन नहीं है, मतलब आप दो मॉनिटर नहीं यूज करते हैं, सिर्फ एक मॉनिटर यूज करते हैं, और आप उसमें ये चाहते हैं कि एक स्क्रीन पे मैं कुछ ऐसा कर दूं कि एक स्क्रीन पे मेरी एडिटिंग चलती रहे, दूसरी स्क्रीन पे मेरा गूगल क्रोम दिखता रहे, तीसरी स्क्रीन पे मैं कुछ और भी चीजें ओपन करके रख लूं। दूसरी चीज सपोज ये करिए कि कभी-कभी ऐसा होता है कि आप अपने laptop पे पढ़ाई कर रहे हैं, घर वालों को तो लग रहा है आप पढ़ाई कर रहे हैं, लेकिन उस वक्त देखते रहते हैं आप मूवी, आपके कमरे में कोई एकदम सा आ जाता है और आपको छुपाना है कि आप नहीं सच में पढ़ाई कर रहे हैं, तो आप क्या करेंगे? मतलब ये पार्ट ऑफ द जोक है, लेकिन हो सकता है। इन दोनों केसेस में आप क्या कर सकते हैं, आप windows 10 के अंदर मल्टीपल Desktop बना सकते हैं, डेस्कटॉप 1, डेस्कटॉप 2, डेस्कटॉप 3, जहां पे एक डेस्कटॉप पे आप कुछ और खोल सकते हैं, दूसरे डेस्कटॉप पे कुछ और खोल सकते हैं, मतलब वो सारे एप्लीकेशन एक टाइम पे ओपन रहते हैं। अब बात आती है कि स्विच कैसे करेंगे। वन डेस्कटॉप से टू डेस्कटॉप पे स्विच करने के लिए या तो आप विंडोज बटन दबाएं और वहां पे क्लिक करें, लेकिन ये तरीका तो फास्ट नहीं है। दूसरा तरीका है कंट्रोल विंडोज, मतलब C T R L Windows plus right and left arrow. जैसे ही आप कंट्रोल और विंडोज के साथ राइट एरो को प्रेस करेंगे, आप देखेंगे कि बहुत तेजी के साथ स्विच कर जाएगा नेक्स्ट डेस्कटॉप पे। जैसे ही फिर अगर आप सेम प्रोसीजर करेंगे तो आप देखेंगे फिर नेक्स्ट डेस्कटॉप पे वो मूव कर जाएगा। तो ये ट्रिक्स बहुत अच्छी है दोनों चीजों के लिए, मतलब आप किसी से बचना चाहते हैं उस केस में भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, और आप ये चाहते हैं कि आपको मल्टीपल स्क्रीन खरीदना ना पड़े उस केस में भी आप यहाँ पे ये फीचर इस्तेमाल कर सकते हैं। और नेक्स्ट चीज, विंडोज 7 में जब भी हमें टेम्परेरी फाइल डिलीट करनी होती थी तो हमें ये ध्यान में रखना पड़ता था, याद करना पड़ता था कमांड को कि विंडो की रन पे जाना है और टेम्प टाइप करना है या फिर परसेंट टेम्प टाइप करना है या फिर क्लीन एमजीआर टाइप करना है, तभी जाके हम क्लीन कर पाएंगे। और कई बार ऐसा होता था हम भूल जाया करते थे, तो हम फ़ोन लगाते थे, किसी को पूछा करते थे कि यार वो कमांड कौन सा है जिससे कि टेम्परेरी फाइल रिमूव होती है। लेकिन windows 10 में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप लेमैन है, आपके कंप्यूटर के बारे में कुछ नहीं मालूम है, आपको कुछ नहीं करना है, सर्च पे जाना है, टाइप करना है टेम्प। जैसे ही टेम्प टाइप करते हैं या फिर आप टाइप करते हैं क्लीन टेम्प, आप देखते हैं आपको जस्ट टॉप साइड पे एक ऑप्शन दिख जाता है क्लीन टेम्प फाइल या रिमूव टेम्प फाइल। आप जैसे उस पर क्लिक करते हैं, आप देखते हैं कि आप, आपके सामने एक विंडो आती है, वहां पे सारी स्कैनिंग चलती होती है और एक वहां पे टैब होता है जिसमें लिखा होता है क्लीन टेम्प फाइल या डिलीट टेम्प फाइल। जैसे आप उस पर क्लिक करते हैं, आप देखते हैं कि एक विंडो आपके सामने आती है, वहां पे मल्टीपल ऑप्शन दिखाई पड़ते हैं। सेम चीज जो आपको दिखाई पड़ता है क्लीन एमजीआर में, जहां पे रिसाइकिल बिन होती है, जहां पे आपका डाउनलोड का ऑप्शन होता है, डाउनलोड की फाइल्स होती हैं, जहां पे आपके विंडोज के पैचेस के जो अपडेट हो चुके होते हैं उसकी फाइल होती है, वो सारी चीजें होती हैं, आप चेक करके और क्लीन कर सकते हैं। तो ये है कुछ tips and trick Windows 10 से रिलेटेड। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसको लाइक जरूर करें और मुझे फॉलो कर ले कहां पे, इंस्टा और फेसबुक और ट्विटर पे मेरी आईडी यहां पे दी हुई है। इन आईडीज पे मैं बहुत सारी लेटेस्ट इंफॉर्मेशन देता रहता हूं जो कि फेसबुक पे नहीं दे पाता हूं। और इस वीडियो को ज्यादा से शेयर करें व्हाट्सएप पे ताकि उन लोगों को पता चल सके जो लोग इसके बारे में नहीं जानते हैं।